दिल्ली से स्वागत है आपका नमस्ते मैं जी नमस्कार नमस्ते बाई साहब अदाब जहीं देखो हमारी बेहन भी हमें रोज ही याद करती है जी आद करती हूँ भाई साहब क्योंकि बहुत सारे लोगों से बात होती है तो सब करते हैं आपको ठीक होगे आपके अस्पान ठीक होगे और आपकी बाभी सब ठीक होगे तो हमेजी दवाई बताओ इसलिए मुझे पूछना पड़ता है फिर एक तो भाई साहब वह ऐसे तो ठीक होगे मतलब एक दम तो बैटका उसके हैं तो इस बहुत देकी पाली में कट-कट होती है कभी-कभी हाँ और दूसरा मैंने गोंचिया खाया था न मेरे पैरों में दरत्थार कमर में तो मैं भी कती एकदम ठीक होगी भाई साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मैं अपने भाई की खूब बड़ी उमर के लिए मेरी भी उमर आपका लग जाए खूब अच्छे से रहो स हमारी बहन से किसी सूरत कम नहीं है और आपको भगवार ने फायदा दिया आपने फिर लोगों की बड़ी सेवा की दूसरों को फायदा पहुचवाया आप भी बंद कर सकते और आपके भाई थोड़ा और कुछ दिन लें और मेरे खायल से आपके भाई के पास अगर चानी होगी तो मुझसे शिकायत ना करें आप उन्हें हुब अच्छी तरह मेरी तरह से आदाब बोलें सलाम बोलें और ये बात समझा दें कि हमारे घरों में वेस्टन टॉयलेट अब जरूरी हो गया कुछ ऐसा ही जरूरी हो गया जैसे और चीजों में बदलाव आया है हम हमारे वेस्टन टॉयलेट का भी बदलाव आना जरूरी है क्योंकि हमारे और आपकी उमर के लोग हैं जिनको ज्यादा तर को तकलीफ होती है अगर ये वेस्टन टॉयलेट हो तो उनको बहुत तकलीफ आसानी से ठीक हो सकती है आप भी रोक सकते हैं उसे और लोकि सेवा मत जब तक जिन्दगी है लोगों की सेवा मत रोकना मेरा यह आप से अनुरोध है और बहुत दुआ हैं मैं भी करता हूं आपके लिए आप भी मेरे लिए दुआ करते हैं और यह संपर्क भगवान ने बनाया है देखो कब तक हम लोग जीवित रहते हैं लेकिन जब तक जीव पूछे एक मेरे दाएंकंदे के अंदर जटका लगयाता है उसमें दरद रखता है और दूसरा यह है कि जी मेरा वेट कम करने की जो दवा मैं बता रहा हूं उसमें कोई दवा खर्च नहीं होती और वो यह है कि देखिए मैं मुझे अगर आप देख रहे हूं मैं बहुत दिन से साल हा साल से आता हूं चैनल पर तो मैं खुब मोटा सा था और क्यूंकि बहुत चैनल पर आता हूं चैनल पर भी आता हूं तो मैं बैठे बैठे फीट बढ़ने लगा वजन बढ़ने लगा वक्त मिलता नहीं तो मैंने क्या शुरू किया है चार महीने से कर रहा हूं एक प्याले डाल सुबे को पीता हूं नाश्ते में और इसी तरह का कुछ दुपैर में लेता हूं एक प्याले डाल की वरावर और शाम को जित्ती मेरी खुरा के उससे आदा खाने खाता हूं दिन में पांच बार गर पचास सो गिराम कम कर सकते हैं इसे एनरजी इतनी रहती है ताकत इतनी रहती है मेरा टेलर मुझसे परिशान हो गया कि जब भी कपड़ से लवाता हूं एक दो इंची कम हो जाती ही कमर और फिर उसको वापस करता हूं उसने उसको कहता है अभी तो कराया था अब फिर एक हो गया हूं ना पेट है देखिए जबके मैं साहब वजूद हूँ इतना मेरा जसामत कितनी है मेरा मतलबाई चोड़ाई बहुत है लेकिन बड़ा इत्मिनान है ऐसा आप भी कर सकते हैं अच्छा कम यहां जो आपके तकलिफ है इस हाथ से जोर मत लगाएं कुछ दिन एक द सुबह आधा घ्रम शाम खाएं नाश्टे और खाने की बात लेकिन असली मलना बड़ी टेड़ी मिलना है अब हमारी बैन का फोन था वो तो विचारी देखकर आती है कि नंगले मिलना है कितने लोग ले रहे होंगा फाइदा नहीं हो रहा है तो अधा ङ्यआप जेकर पंद सामनाथ जी आदाब जैहिन बताईए क्या सवाल हमारा सुगर है बिलेट बिसर है हाट है हम क्या क्या आयू आयू 55 हाल है अच्छा अगर मैं आपको एक ही ऐसी चीज बता दू जिससे आपकी तीनों रोग बलगे और इससे भी ज्यादा कोई रोग ना हो तो आप मेरे लिए द आप तीन चमश सुबा दुपेर खाने के बाद पानी में मिलाकर पी लिया करिए तीन चमश रात को इससे आपके ये तीनों रोग कंट्रोल होना मुम्किन है डायप्टीज, ब्लड प्रेशर, हार्ड और कॉलिस्टॉल, पेट की परिशानी, लीवर की परिशानी और बहुत सारी परिशानियों के लिए फालिज वाले लोग भी इसे इस्तमाल कर सकते हैं, आप इसे असली इस्तमाल करें, वो फायदा उठाएं, मेरी दुआ है कि आपको फायदा हो जाए, पठान कोट से हैं, संजीव कुमार जी, स्वागत है आपका, नमस्कार जी, जी नमस्कार, मेर नाम संजीव ऐजी, ठीक है, मैं अपनी माता के पुछना जाता हूँ, पूछे, जी संजीव भई, मेरे माता जे डांद के उपर थोड़ा जासे खदा खदा बन गया, जी पूरे दांस में, क्या बन गया, खदा, जी, 특दा, प्छदा है, के उनके उमर कोई पजपन धाल है अच्छा दिखिए यह तो काम कैल्सियम और मल्टी विटामिस का है हर तीसरे या चौथे दिन एक कैल्सियम मल्टी विटामिस की टेबलेट या कैपसूल उनको दिया करें और इतिजार करें अच्छा यह वो लोग भी लें जो 45-45 साल के हो चुके हैं और जिनको कोई रोग नहीं है तो उनकी हड़ियों के लिए उनकी दातों के लिए उनकी मसुड़ों के लिए उनकी जिसम की मजबूती के लिए हर उस शक्स को लेना चाहिए चाहे वो रोगी है चाहे नहीं है रोग 45 साल के बाद लेनी अच है अगर कोई रोग ना हो मजबूती से पूरी जिन्दगी गुजार सके इसके लिए केल्शियम और मल्टी विटामिस अभी उनको हर चौथे दिन दीजिए फिर बाद में एक एक हफते में एक गोली जरूरी है जब तक जीवन है यह लेना एक लाप लाप प्रे कारिय है आप उनसे ले सकते हैं मेडिकल स्टोर वालों से आपको फाइदा होना मुम्किन है तो संजीव जी फाइदा आपको जरूर हो जाएगा अगर आपने एक बात लिख ली है समझ ली है अगर रो माटीरियल आपको मंगवाना है तो आपको करना क्या है हल्पलाइन नमबर पे आप पाइदा है लेकिन डिमांड बहुत जादा होती है और आपके घर तक हम असली रो माटीरियल ही पहुचाते है अब डिमांड जादा होने की वज़े से आप लोग शिकायद कर देते हैं कि अभी तक नहीं पहुच पाया है लेकिन एक बात समझे कि मार्किट में जो आप देते हैं तो आपको लाब नहीं देंगे तो इत्मिनान रखिए थोड़ा सा सयम रखिए और इंतजार थोड़ा सा कर लीजिए आपके घर तक असली रॉम माटीरियल पहुंचा दिया जाएगा जिसके लिए आप लोग हेल्पलाइन नंबर पर बात कर सकते हैं सुदेश जी है मेरे पतिगर डाकूते गिर गे थे वो आर्मी में हैं और उस दिन हमने सवाल किया था लेकिन आपने जवाब बता था टीवी में कुछ खराबी होगी थी इस वज़े से हम चुन नहीं पाए और उनके एक गुटने में दरद रहता है कट-कटकी भी आ जाती है ठोड़ी हो गये, कितनी उमर है उनकी? उनकी, 47,44 साल है, फोज में ही है, भी डिटार होने वाले हैं, जूलाई में ठीक ही ठीक ही ठीक ही ठीक ही बच्ड़ी आप लिख लेए, देखें उनको आपको देना है गॉंसिया, गॉंसिया, हम कहते हैं अपनी भाषा में, इसे आसान भाषा म काला गौन कहते हैं ये फाजियों के भी बड़ा काम आता है क्योंकि फाज में जो ट्रैनिंग होती है उस वक्त तो पता ने चलता लेकिन बाद में बड़ी तकलिफ होती है बढ़ापे में तो गौन सिया यानि काला गौन असली मिलना जरूरी है नकली बहुत मिलना है तो ये पंदरा सोला रूपे रोस का इलाज है एक काला गौन जो काले रंग का होता है जायके में कड़वा होता है लेकिन इसकी जगा लोग एलवा दे देते कोई कुछ दे देता है कोई कुछ देता है ये एलवा नहीं है ये कोई और गौन नहीं एक अलग टाइप का गौन है जो अगर आपको असली मिल गया तो पंद्रह सोला रुपे रोस का इलाज है एक गिराम रोजाना खाना होता है आदा गिराम सुबह आदा गिराम शाम और फाइदा यह प्माट साथ दिन बात करता है लेकिन यह रोग की जड़ पर काम करता है अभी आप टीवी देख रहे थे तो एक त्यागी जी का फोन आये था किस कदर उनकी पत्नी को फाइदा हो गया जिसको भी असली मिल गया उसको रोग मुक्त होना मुमकिन है असली देना आपकी जिम्मेदारी अदा अदा गिराम दिन में दो बार किला है तो गिराम भी असली मिल गया तो फाइदा होना मुमकिन तो दर्श को देखिए जो भी raw material आप लोगों को हकीम साहब यहाँ पर बता रही हैं अगर आप लोग वो मंगवाना चाहते हैं तो हकीम साहब की कमपनी से मंगवा सकते हैं help line number पे call करके अगर market में आपको कहीं भी कोई भी raw material दिखता है चाहे वो गौन सिया हो गौन मौरिंगा हो जैतुन का सिरका हो अलोवेरा का सिरका हो या फिर जैतुन का नमक हो कलौन जी का नमक हो तमाम ये raw material अगर कहीं भी आपको market में मिलते हैं सबसे पहले query कर लीजे help line number पे call करके कि जो आपके पास raw material है क्या ये असली है या नकली है बिना पहचान किये आप लोग इसका 7 बिल्कुल मत कीजिगा क्योंकि अगर आप लोग इसका 7 करेंगे तो कहीं न कहीं आपको side effect हो सकते हैं अगर वो नकली हुआ इसलिए मैं बार बार आप लोगों से दर्श को कह हैती हूं कि copy pen लेके बैठिए एक एक बात को note down कर लीजे कारिकरम में call नहीं लग पाता है आप लोग help line नमबर पे 24 hours कभी भी call कर सकते हैं हकीम साब आप जो गौन सिया का जिकर इहां पे करते हैं जो कि हर एक ऐसे व्यक्ति को मतलब अपने पैरों पे खड़ा कर देता है ज क्योंकि अगर इसका अत्यधिक सेवन कर लिया जाए कि उसका नुक्सान भी हो सकता है अगर इसका अत्यधिक सेवन कर लिया जाए कि उसका नुक्सान भी हो सकता है अगर इसका नुक्सान दे सकता है नमक भी ज्यादा नुक्सान दे सकता है ब्लड प्रेशर बढ़ा सकता है हर चीज नुकसान दे जाती, पानी भी नुकसान दे सकता है, अगर हस से ज़्यादा खा लिए जाए, खाना भी नुकसान दे सकता है, तो क्योंकि ये तो दवा का मामला है, एक राव मैटेरियल है, काश पूरे हिंदुस्तान को असली मिल जाए, लोग नकली बहुत देर है, अ और दुबई में इसकी बड़ी जरूरत है, खाड़ी के मुलकों में, अमेरिका तक इसकी दिवांड है, असली की पहचान जिनको है, उन लोगों को फाइदा होना मुम्किन है. मम्ता त्यागी जी, यूपी से स्वागत है आपका। ठीक हो गी है, वो सिया गौन से मतलब 80% और राम है, उन्हें अप्तु लिक्त नहीं है, जी. बहुत-बहुत मुबारक, कहां से लिया था सिया गौन अचली? आपके करोल बाग से मगाया था जी, अच्छा, और कोई सेवा? पहले अराम जी थी, पहले अराम नहीं हो रहा था जी, लेकिन आपसे जब बाच हुए और आपने बता है जी, ये टोईलेट बगएरा आपका इंग्लिस होना चाहिए, और ये आपकी कुछ लापरवाई हो रही है, इस बार बहुत अराम हो गया जी, हकीम जी. मैं तो बड़ा खुश हो गया, बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया, त्यागी जी और देखिए, हमारा साथ भी त्यागी जी बैठे वे, ये भी खुश हो गई. और कोई सवाल बताईए. हाँ जी, हाँ जी, दिक्कत ही है किम जी, इसके सिद्धे हाथ की तरफ जो सिद्धा वाला जबड़ा है ना जी, मूँ का, उसमें डर्द है कही साल से, और उसमें अराम नी हो रहा, बहुत ज्यादा उसमें आगशी बलती है, और वो हलका खुला हुआ जी रहता है, सुजद मैं कहा पार रहा है, कोई जोड में बताता है जी, और बोर्स सारी करा लिए उसमें कुछ नहीं आता है जी, जी, क्या, क्या आयू है, आपकी पतनी की, ये कोटी है, ये, हर तानिश साल होगी है, ठीक है, जी देखिए, एक तो ये के, मेरा काम है आपको सच्चा मश्वरा द भगवान ने आपको फाइदा दिया, उसके नाम पर किसी गरीब की कुछ मदद जरूर करें, ताके भगवान भी कुछ हो जाए, ना मेरा जरूर हो रहा है, लेकिन मैं ना आपको नुक्सान पहुचा सकता हूँ, ना फाइदा, मैं तो अपना, जो अनुभव है, वो शेयर क में, सुस्राल में, महके में, उन लोगों को भी फाइदा होना चाहिए, देखे, दुनिया बड़ी जालिम है, और बताती नहीं, फाइदा भी हो जाता है, तो लेकर बैठ जाते हैं, आप ऐसे मत बना, आप सब को बताइए कि भी फाइदा हो जाता है, और मैंने कहा था, कि आप सबर रखें, सयम रखें, कि ये इलाज ही सयम रखने वाले का है, अब मेरा काम खतम हो गया, आप जितना पर चार परसार करेंगे इसका, इतना ही लोगों को फाइदा होगा, इतना ही भगवान खुश होगा, तो मेरी तरफ से आपको ये निवेदन है, कि असली चीज़ का, लोग नकली का करते हैं, आप असली का करिए, ताके मैं भी खुश हो सकूँ, और आपको भी कहीं न कहीं पुन मिलेगा, कि लोग को रोगमुक्त होना चाहिए, जितना आपका दायरा है, जितना आपकी पहुँच है जिन लोगों तक भी, वो रोगमुक्त होने चाहिए, यह नहीं तो लोग 20-20-30-30 साल से तकलीफ में है मैं चाहता हूँ कि ऐसे लोग ठीक हो यहने उसका अपने पास लिखके रखिए कैसे खाना है सब को समझाईए और मुझे बहुत ही अच्छा लग गया कि आपने मुझे फोन करके बता दिया अब देखिए यह आप जानते हैं पेट्रोल जो स्कूटर में डालते हैं पेट्रोल यह पेट्रोल वो कॉटर भिगो गए अपनी पत्नी के जहां पर वो है ना जगा इंप्रेस वहां पर ऐसे लगा के हटा लिया करिये रोजाना थोड़ा सा मुलट का लें ऐसा करके एक दिन में एक बार करें तीन दिन लगातार करें बस और मुलट का लिया करें ऐसे वो लगा के पट्रोल या स्प्रीट इस्प्रीट जो डॉक्टर सिरींग पर ऐसे साफ करके आपके injection लगाता है न वो, इन दोनों में से कोई भी मिल जाए तो आप लगाएं और एक नुस्खा है, आप चाहें तो उसे बना ले, सपिस्तान, लिख लिजे, सपिस्तान, उननाब, अलसी, सपिस्तान, उननाब, अलसी, और आपके किचन के गरम मसालों पीपले होती है, वो, सपिस्तान उननाव अल्ची सोसो ग्राम और तीस ग्राम पीपले आपके किचन के जो गरम मसालों में होती हैं आपकी पत नी जानती होंगी पीपला मूल भी कहते हैं वो तीस ग्राम बाकी चीज़ें सोसो ग्राम पाउडर बनाएं और एक चमच सुबह खाली पेट निहार बतार कर सकते हैं तो बिल्कुल देखिए आपको इतना फाइदा मिला है और बहुत खुशी होती है दर्श को हमें ये सुनके ये जानके कि जो नुसके आपको हकीम साहब बताते हैं वो आपको रोगमुक्त बनाने के सासत आपके मुझ पर एक मुस्कान आ जाती है कि हाँ य अगले कॉलर से